नमस्कार, वीकेबी के इस चुनाव स्पेशल में मैं जोया खान आपका स्वागत करती हूँ। पांच राज्यों के विधानसभा चुनाव नतीजों में भारतीय जनता पार्टी की शानदार उपलब्धि रही। भाजपा ने चार राज्यों में वापसी की है। यहां तक कि उन राज्यों में जहां सत्ता विरोधी लहर बताई जा रही थी, उनमें भी जीत दर्ज कर बीजेपी ने अपनी मजबूत पकड़ का एहसास कराया है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने चार राज्यों के भाजपा को मिली प्रचंड जीत पर जनता का आभार जताया। पीएम मोदी ने दिल्ली में पार्टी मुख्यालय में भाजपा कार्यकर्ताओं को संबोधित करते हुए कहा कि उत्तर प्रदेश में चार दशक बाद कोई सरकार लगातार दूसरी बार सत्ता में आई है। तीन राज्य उत्तर प्रदेश, गोवा और मणिपुर में सरकार में होने के बावजूद भी भाजपा के वोट शेयर में बढ़ोतरी हुई है। हम लोगों के प्रति आभार प्रकट करते हैं।
पांच राज्यों के चुनाव के मद्देनजर किसान आंदोलन को सबसे ज्यादा निर्णायक माना जा रहा था, लेकिन यह मुद्दा बेअसर साबित हुआ तो आपकी जंग में जीत कांग्रेस के लिए खतरे की घंटी है। जिन राज्यों में अब तक बीजेपी और कांग्रेस सीधी लड़ाई में दिखती रही है, वहां पर आप कांग्रेस के विकल्प के रूप में उभरी है। इसलिए कांग्रेस के लिए बचे राज्यों में असर बनाए रखना चुनौती होगी। यूपी में अखिलेश यादव ने ओम प्रकाश राजभर, स्वामी प्रसाद मौर्य, पल्लवी पटेल को साथ लेकर नॉन यादव ओबीसी को अपने साथ जोड़ने की कोशिश की। यह कोशिश परवाह नहीं चढ़ पाई। साफ है कि मोदी की लोकप्रियता अभी भी शिखर पर है। यूपी में बीजेपी को मिली बड़ी जीत के जरिए योगी आदित्यनाथ भी लोकप्रियता के पायदान पर दूसरे नंबर पर माने जाने लगे हैं। भविष्य में मोदी की राजनीतिक उत्तराधिकारी के रूप में योगी के नाम की चर्चा शुरू हो गई है। वहीं इन चुनावों में कांग्रेस के लिए बेहद मुश्किल वक्त आ गया है। पंजाब में जहां कांग्रेस की सरकार चली गई, वहीं उत्तराखंड में तमाम कोशिश के बाद भी कांग्रेस सत्ता में नहीं आ पाई। यूपी में भी कांग्रेस अपने सबसे खराब प्रदर्शन कर गई है। प्रियंका गांधी ने पूरी ताकत के साथ यूपी में कोशिश तो की, लेकिन उनकी मेहनत का कोई नतीजा नहीं निकल पाया। पर अगर हम इन चुनाव में मैन ऑफ द मैच की बात करेंगे तो पंजाब में बम्पर जीत दर्ज करने वाली आम आदमी पार्टी के मुखिया अरविंद केजरीवाल ही है। आपकी आंधी में चरणजीत सिंह चन्नी, कैप्टन अमरिंदर सिंह, नवजोत सिंह सिद्धू, सुखबीर सिंह बादल जैसे बड़े-बड़े दिग्गज धराशायी हो गए।
पंजाब चुनाव में आपको जनता ने जमकर वोट किया है। पंजाब की 117 विधानसभा सीट में से बयानबे सीटों के साथ आम आदमी पार्टी सबसे बड़ी पार्टी बनी है, जो कि पूर्ण बहुमत की सरकार बनाने के लिए उनसठ सीटों से कहीं ज्यादा है। कांग्रेस, जो कि पिछली बार पंजाब की सत्ता पर काबिज थी, उसको महज अठारह सीटों से ही संतोष करना पड़ा। बीजेपी का प्रदर्शन बहुत खराब रहा और उसको केवल दो सीट पर ही जीत मिली, तो वहीं एसएडी को चार व अन्य पार्टी को एक सीट पर जीत हासिल हुई है।
पंजाब चुनाव में अब की बार केजरीवाल के जादू के सामने विपक्ष की एक न चली और बड़े-बड़े दिग्गज नेता धराशायी हो गए। सबसे ज्यादा चौंकाने वाली बात यह है कि खुद पंजाब के मुख्यमंत्री चरणजीत सिंह चन्नी चुनाव हार गए हैं। पंजाब कांग्रेस अध्यक्ष नवजोत सिंह सिद्धू भी केजरीवाल की आंधी में उड़ गए और चुनाव हार गए। पंजाब में कांग्रेस से बगावत कर बीजेपी के साथ गठबंधन कर चुनावी मैदान में उतरे कैप्टन अमरिंदर सिंह भी अपनी सीट गंवा दिए। प्रकाश सिंह बादल व सुखबीर सिंह बादल जैसे वरिष्ठ नेता भी झाड़ू के सामने टिक नहीं पाए और चुनाव हार गए। आपको बयालीस फीसदी में से ज्यादा लोगों ने आपको वोट किया है। वहीं शिरोमणि अकाली दल के अट्ठारह फीसदी वोट मिले हैं। कांग्रेस को बाईस प्रतिशत लोगों ने वोट किया है।
आप नेता अरविंद केजरीवाल ने तमाम अटकलों को खारिज करते हुए पंजाब चुनाव से ठीक पहले भगवान मान को मुख्यमंत्री पद का प्रत्याशी बनाया था। मान ने पंजाब को उसका पुराना गौरव लौटाने का ऐलान किया है। उन्होंने कहा है कि हम राज्य में कैलिफोर्निया, लंदन या पेरिस के आधार पर नहीं, बल्कि रंगला पंजाब के मॉडल पर काम करेंगे। शीर्ष प्राथमिकता पंजाब से युवाओं के प्रवासन और मादक पदार्थों की तस्करी को रोकना है। इसका एकमात्र हल नौकरियां पैदा करना है। युवाओं को उनकी डिग्री के हिसाब से नौकरी मिलनी चाहिए।
उत्तर प्रदेश की 403 सीटों में से बीजेपी ने दो सौ तिहत्तर सीटों पर जीत हासिल कर ली है। जहां बीजेपी यूपी में सबसे बड़ी पार्टी बनकर उभरी है, तो वहीं सपा मुख्य विपक्षी दल बनकर सामने आई है। सपा को 125 सीटों पर जीत हासिल हुई है। बहुजन समाज पार्टी का सबसे खराब प्रदर्शन रहा। पार्टी केवल एक ही सीट पर सिमट गई, जबकि कांग्रेस को दो सीटों पर जीत हासिल हुई है।
यूपी में बीजेपी दोबारा पूर्ण बहुमत की सरकार बनाने जा रही है। हालांकि बीजेपी को बड़ा झटका भी लगा है। सिराथू विधानसभा सीट से चुनाव लड़ रहे डिप्टी सीएम केशव प्रसाद मौर्य ही नहीं, बीजेपी नेता एसपी सिंह बघेल, स्वामी प्रसाद मौर्य, कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष अजय कुमार लल्लू व आजाद समाज पार्टी चीफ चंद्रशेखर आजाद भी चुनाव हारे हैं। जानकार मानते हैं कि योगी आदित्यनाथ की सख्त छवि, अपराधियों के खिलाफ कार्रवाई, महिला सुरक्षा और गरीबों को राशन योजना का फायदा पहुंचा। हालांकि 2017 के चुनाव की तुलना में बीजेपी को सीटों के मामले में काफी नुकसान हुआ है। यूपी में एक वक्त था जब मुसलमान सत्ता की दिशा और दशा तय करते थे। अब यूपी की फिजा बदल चुकी है। ध्रुवीकरण की राजनीति पर भाजपा ने ऐसा प्रहार किया है कि ओबीसी और सबसे ज्यादा पिछड़ा वर्ग वोटर उसके साथ चिपक गए। ऐसे में यह अल्पसंख्यक समुदाय अपने आप ही अलग थलग पड़ गया। 2014 के लोकसभा चुनाव में प्रचंड जीत के साथ ही भाजपा ने जब सबका साथ सबका विकास का नारा बुलंद किया, तभी साफ हो गया था कि अब क्षेत्रवाद, जातिवाद, तुष्टिकरण के दिन लदने वाले हैं। लेकिन इन चुनाव में भी मुस्लिम समुदाय सपा के साथ खड़ा दिखा और वह इसलिए क्योंकि उसे भाजपा को हराना था और उसे दूसरा बड़ा विपक्षी दल नहीं दिख रहा था।
उत्तराखंड की 70 विधानसभा सीटों में से बीजेपी 48 सीटों पर जीतकर सबसे बड़ी पार्टी बन गई है। यहां पूर्ण बहुमत की सरकार बनाने के लिए 36 सीटों की जरूरत पड़ती है। इस हिसाब से भाजपा को पूर्ण बहुमत है। कांग्रेस को केवल 18 सीटों पर संतोष करना पड़ा है। आप पार्टी तो उत्तराखंड में खाता भी नहीं खोल पाई, जबकि अन्य पार्टियों ने 4 सीट पर जीत हासिल की है।
हैरत यह है कि पूर्ण बहुमत पाने के बावजूद सूबे की सीएम रहे पुष्कर सिंह धामी चुनाव में अपनी सीट बचा नहीं पाए, तो कांग्रेस पार्टी के वरिष्ठ नेता और भावी सीएम कैंडिडेट हरीश रावत भी चुनाव हार गए। कर्नल अजय कोठियाल, जो कि आम आदमी पार्टी के सीएम चेहरा थे, वो भी चुनाव हार गए। इस प्रकार उत्तराखंड चुनाव में काफी ज्यादा उठापटक देखने को मिला है। कई दिग्गज नेता धराशायी हो गए। बहरहाल उत्तराखंड के इतिहास में पहली बार ऐसा होने जा रहा है कि कोई पार्टी लगातार दूसरी बार प्रदेश में सरकार बनाएगी। करीब चौवालीस फीसदी लोगों ने बीजेपी को वोट किया है। बीजेपी ने चुनाव से कुछ महीने पहले ही राज्य में सीएम का चेहरा बदल दिया था। पुष्कर सिंह धामी के चेहरे के साथ बीजेपी मैदान में उतरी थी, लेकिन प्रचंड जीत के बाद बीजेपी में मुख्यमंत्री के चेहरे पर मंथन शुरू हो गया है। नए सीएम के लिए श्रीनगर सीट से विधायक और निवर्तमान मंत्री धन सिंह रावत, राज्यसभा सांसद अनिल बलूनी, केंद्रीय राज्य मंत्री अजय भट्ट और पूर्व मुख्यमंत्री और केंद्र में मंत्री रहे डॉक्टर रमेश पोखरियाल निशंक समेत मंत्री रहे सतपाल महाराज के नामों की चर्चा शुरू हो गई है। निवर्तमान मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी के चुनाव हारने के बाद अब नए मुख्यमंत्री को लेकर ये तमाम नाम रेस में सबसे आगे बताए जा रहे हैं। ऐसी चर्चा तेज है कि बीजेपी उन्हें मुख्यमंत्री बनाए रख सकती है।
गोवा की 40 विधानसभा सीटों पर चुनाव के नतीजे आने के बाद एक बार फिर बीजेपी सरकार बनाने जा रही है। बीजेपी को पूर्ण बहुमत की सरकार बनाने में केवल एक सीट की जरूरत है, जो कि अन्य पार्टियों के साथ मिलकर आसानी से हासिल कर सकती है। बीजेपी ने कुल मिलाकर 20 सीटों पर जीत हासिल की है। वहीं कांग्रेस को 12 सीट मिली है, टीएमसी को 2 सीटें, आपको भी 2 सीटें, तो वहीं अन्य को 4 सीटें मिली है। गोवा से आप पार्टी से उम्मीदवार रहे अमित पालेकर व निर्दलीय उम्मीदवार दिवंगत मनोहर पर्रिकर के बेटे उत्पल पर्रिकर चुनाव हार गए हैं।
बहरहाल गोवा विधानसभा चुनाव के नतीजों से साफ है कि राज्य में भारतीय जनता पार्टी सबसे बड़ी पार्टी बनकर उभरी है। पार्टी नेता देवेंद्र फडणवीस ने कहा है कि गोवा में उनकी पार्टी सरकार बनाएगी। गोवा के लोगों ने हमें स्पष्ट बहुमत दिया है। लोगों ने पीएम मोदी पर विश्वास जताया है। निर्दलीय प्रत्याशी हमारे साथ आ रहे हैं, एमजीपी भी हमारे साथ आ रही है और हम सबको साथ ले रहे हैं। हम अपनी सरकार बनाएंगे। पार्टी राज्यपाल पी एस श्रीधरन पिल्लई से मिलकर सरकार बनाने का दावा पेश करेगी। गोवा में पिछली बार त्रिशंकु विधानसभा थी। कांग्रेस को 17 और भाजपा को 13 सीटें मिली थी। लगभग तय था कि कांग्रेस निर्दलियों की मदद से सरकार बना लेगी, लेकिन भाजपा ने पहले दावा कर दिया और सत्ता हथियाने में कामयाब हो गई। इससे सबक लेते हुए इस बार कांग्रेस ने नतीजों से तीन दिन पहले होटल में अपने विधायकों की बाड़ेबंदी कर दी थी। गोवा में दो प्रमुख राजनीतिक दलों भाजपा और कांग्रेस के अलावा कई छोटे और क्षेत्रीय संगठनों की मौजूदगी के कारण विधानसभा की 40 सीटों के लिए 302 उम्मीदवारों ने चुनाव लड़ा, जिसमें बहुकोणीय मुकाबला देखा गया।
मणिपुर में भाजपा ने 60 सीटों में से 32 सीटों पर जीत दर्ज की है। पूर्ण बहुमत की सरकार बनाने के लिए 60 विधानसभा सीटों में से 31 सीटों की आवश्यकता होती है। कांग्रेस पार्टी कोई खास प्रदर्शन नहीं कर पाई, केवल 5 सीटों पर ही सिमट कर रह गई, तो वहीं अन्य को 23 सीटें मिली हैं। मणिपुर से एनसीपी के कद्दावर नेता वाई जयकुमार सिंह चुनाव हार गए हैं।
मणिपुर में दो चरणों में 28 फरवरी और 5 मार्च को वोटिंग हुई थी। मणिपुर में दोनों चरणों में दो सौ पैंसठ उम्मीदवार चुनावी मैदान में थे। नीतीश कुमार की जनता दल यूनाइटेड ने छह सीटों पर खाता खोला है। इसके अलावा नागा पीपुल्स फ्रंट को पांच सीटों पर जीत मिली है, जबकि नेशनल पीपुल्स पार्टी ने सात सीटों पर बाजी मारी है। साथ ही कुकी पीपुल्स अलायंस को दो और अन्य ने तीन सीटों पर जीत दर्ज की है। मुख्यमंत्री एन बीरेन सिंह ने जीत के बाद कहा कि मणिपुर में भाजपा की ऐतिहासिक जीत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और नागरिकों के गतिशील नेतृत्व में लोगों के विश्वास का प्रमाण है। मैं भाजपा को फिर से बहुमत मिलने के लिए मणिपुर की जनता का दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ। साथ ही पार्टी के बड़े नेता प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, गृहमंत्री, रक्षा मंत्री और अन्य सभी नेताओं का भी शुक्रिया करता हूँ। उनके मार्गदर्शन से हमें बहुमत मिला है। साल 2017 में हुए विधानसभा चुनाव में कांग्रेस को सबसे ज़्यादा 28 सीटें मिली थी। हालांकि 21 सीटें जीतने वाली भाजपा ने एनपीपी और एनपीएफ के साथ मिलकर सरकार बनाई थी। इस चुनाव में एनपीपी और एनपीएफ के खाते में चार चार सीटें गई थी, जबकि टीएमसी, लोजपा और निर्दलीय को एक एक सीट मिली थी।
तो आज की इस चुनाव स्पेशल में बस इतना ही। आपसे फिर किसी नए टॉपिक के साथ मुलाकात होगी। तब तक बने रहिए VKB NEWS के साथ। नमस्कार।